भरते टिम को वाल्ड कॉप के फाइनल मुकाबले में अस्ट्रिया को हराने के लिए दोस्ट चोबरान बना रहे थे और इसके बाद पूरा मेच ही पलट गया जिहां दोस्तो भरत और अस्ट्रिया के टिम के बीच अन्ड़ना इंडिन वाल्ड कॉप दोहजार चोबीस का बना लिये थे साथ विकेट के नुक्सान पर जहां दोस्तो अस्ट्रिया की तरफ से हर्देश सिंग ने 55 रनों के संदर पर खेली थी तो दोस्तो उनके अलावा उस्ट्रिया की कफ्तान गुर्व डेम डेम ने 40 रन बनाए थे तो लेवल उप इक्स 46 रनों के पर खेली थी तो हैरी जंसन ने 22 रन बनाए थे और दोस्तो भरत की तरफ से गेंदबाजी में इमानी को तीन विकेट हाथ लगी थी और उन्होंने अपने 10 सुबर में के बल 38 रन देकर तीन विकेट ले थे तो उनके अलावा भी नवान तिवारी को दो विकेट हाथ लगी थी और समय पन भरत के एक के बाद एक विकेट गिरते चालू हो गई और दोस्तो भरत की तरफ से कोई वल लेबाज वहतरिन पर ही नहीं खेल पा रहा था जिसलिए भारत की हाथ से मुकबला फिसलता ही जा रहा था हाला कि अखरी में आकर मुर्गन अविस्टेक ने कमाल का प्रदसन करा औ भरत के बाद बाली से रन मना कर आउट हो गए थे और भरत के बाल 174 रन मना कर आउट हो गया और ऐस्ट्रिया की टिम ने फाइनल मुकबला उनसी रनों से जीत कर इस अंडर 19 वाल्ड कॉप को अपने नाम कर लिया है जहां दोस्तो भरत की तरफ से वाल्ड ट्रेस्ट चंप कमेंट वे जाकर आउस्ट्रिया से फाइनल में हार चुकी है और यह भरत के लिए काफी बूरी ख़बर है दोस्तों वीडियो कुछ इंफरमडियो लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्स्ट्रेव किजिए थेंक्यू